एपिसोड के स्टार्टिंग में सैंड विलेज को बताया जाता है, जहां पर गारा और Deidara रहते हैं और Deidara अपने बैग में हाथ डालता है, फिर वो अपने पक्षी पर बैठ जाता है। तो गारा अपने सैंड से उसे पकड़ने की कोशिश करता है और हम देखते हैं कि गारा की सैंड Deidara के पीछे रहती है। तभी वहाँ पर दो शिनोबी खड़े रहते हैं और Deidara उसके पास से गुजरता है तो शिनोबी बोलते हैं।
वो क्या था?
फिर Deidara अपने हाथ में कुछ बना रहा होता है और वो बोलता है।
ये चिंचुरिकी काफ़ी ताकतवर लगता है।
फिर गारा अपने सैंड पर बैठकर वो भी ऊपर की ओर जाता है। उसके बाद Deidara अपने हाथ में कुछ बनाते हुए बोलता है।
तुझे कैसे पता चला मैं घुसपैठी हूँ?
तो गारा बोलता है,
क्योंकि इस रेगिस्तान में ऐसा कोई पक्षी नहीं है।
तभी एक शिनोबी एक छत से बोलता है।
ओए, ये आवाज़ कहाँ से आई? कहा था ना कुछ होते ही रिपोर्ट कर देना।
तभी वो देखता है कि वह शिनोबी मर चुका होता है और वो ऊपर की ओर देखता है तो उसे Deidara और गारा दिखाई देते हैं। और फिर हमें कांकुरो और एक शिनोबी को बताया जाता है, जहाँ पर कांकुरो बोलता है।
विलेज में कुछ अजीब हो रहा है और तुम अब बता रहे हो। कैप्टन यूरा ने तो विलेज की सिक्योरिटी बढ़ा दी थी ना।
तो शिनोबी बोलता है।
असल में हम कैप्टन यूरा से संपर्क नहीं कर पा रहे हैं।
तभी कांकुरो बोलता है।
क्या?
इतने में हमें सासुरी और कैप्टन यूरा को बताया जाता है, जहाँ पर सासुरी बोलता है, Deidara को इतना बड़ा झमेला करने की क्या जरूरत थी। यूरा तुम वापस जाओ, अगर किसी ने तुम्हें मेरे साथ यहाँ देख लिया तो मुश्किल हो जाएगी। तो कैप्टन यूरा वहाँ से चले जाते हैं और सासुरी बोलता है, जल्दी कर Deidara, मुझे इंतजार करना पसंद नहीं। फिर हमें गारा के ऑफिस में बताया जाता है, जहाँ पर कांकुरो आता है और वो देखता है कि गारा वहाँ पर नहीं है। तभी वहाँ पर एक शिनोबी आता है और वो बोलता है,
कांकुरो काजे कागे आसमान में लड़ रहे हैं।
इतने में कांकुरो बोलता है, और वो खिड़की की ओर भाग कर जाता है और ऊपर की ओर देखता है, जहाँ पर गारा और Deidara होते हैं।
क्या?
तभी सभी शिनोबी ऊपर की ओर देख रहे होते हैं, जहाँ पर गारा और Deidara फाइट कर रहे होते हैं।
गुप्त हमला नाकामयाब रहा, पर अब मुझे तुम्हें ढूंढने में समय बर्बाद नहीं करना पड़ेगा।
तभी इतने में गारा जमीन से बहुत सारा सैंड लेता है। यह देखकर Deidara बोलता है,
जैसा सोचा था उसके पास एडवांटेज है, ये थोड़ी दिक्कत करेगा।
फिर हमें naruto के पास बताया जाता है, जहाँ पर naruto के ऊपर कुनाई से हमला किया होता है। फिर वो उससे बचकर काकाशी सेंसेई के ऊपर कुनाई से हमला करता है। तभी सकुरा काकाशी सेंसेई पर हमला करती है तो काकाशी सेंसेई उसे पकड़ते ही सोचते हैं,
ये एक नारुतो का शैडो क्लोन था।
तभी हम देखते हैं कि सकुरा ऊपर से अपने हाथ में चक्र को लेकर काकाशी सेंसेई के ऊपर हमला करती है, जिससे काकाशी सेंसेई बड़ी मुश्किल से डॉज करते हैं। तभी हम देखते हैं कि काकाशी सेंसेई भाग रहे होते हैं और naruto भी भाग रहा होता है। तभी तीनों एक दूसरे को देख रहे होते हैं तो काकाशी सेंसेई बोलते हैं,
Shinobi battle skill rule number three, निंजुत्सु।
तभी हम देखते हैं कि ककाशी सेंसे बहुत ही तेज़ी से हैंड साइन बना रहे होते हैं। तो सकुरा बोलती है,
उनकी हैंड साइन की स्पीड.
तभी ककाशी सेंसे बोलते हैं,
Fire style fireball jutsu.
फिर वहाँ पर बहुत बड़ी आग होती है जिससे नारुतो और सकुरा बड़ी मुश्किल से बचते हैं। तभी नारुतो बोलता है, कहाँ गए? तभी हम देखते हैं कि ककाशी सेंसे ज़मीन के नीचे से आते हैं और नारुतो के पैर को पकड़कर बोलते हैं।
Earth style hand hunter jutsu.
फिर ककाशी सेंसे नारुतो को ज़मीन में खींच देते हैं। तो हम देखते हैं कि वह बस नारुतो का शैडो क्लोन था। तभी नारुतो और सकुरा तेज़ी से दौड़ते हुए आते हैं तो ककाशी सेंसे फिर से बहुत ही तेज़ी से हैंड साइन बनाते हैं और वो पानी पर जाकर बोलते हैं,
Water style water dragon jutsu.
यह देखकर नारुतो चौंक जाता है। तभी वे दोनों उस पानी में बह जाते हैं। फिर हमें ककाशी सेंसे को बताया जाता है जहाँ पर ककाशी सेंसे बहुत ज़्यादा थक जा रहे होते हैं। तो नारुतो बोलता है, वे फायर स्टाइल, अर्थ स्टाइल और वाटर स्टाइल सब कर सकते हैं, ये नामुमकिन है। तो सकुरा बोलती है,
उसे कॉपी निंजा यूं ही नहीं कहा जाता। अब मैं समझी कि वो कितने कमाल के हैं।
फिर हमें मास्टर जिराया को बताया जाता है और वो बोलते हैं, लगता है इसमें टाइम लगेगा। इतने में हमें लेडी सुनाडे को बताया जाता है और वो बोलती है,
पर सवेरा होने में अभी काफी समय है। वैसे मुझे लग रहा है यह लड़ाई जल्द ही खत्म हो जाएगी।
और फिर हमें सैंड विलेज में बताया जाता है जहाँ पर सभी शिनोबी भागते हुए आते हैं और उसमें कांकुरो भी रहता है। वो देखता है कि गारा और Deidara लड़ रहे होते हैं। फिर Deidara को बताया जाता है और Deidara बोलता है, फिर वो अपने दोनों हाथों में बहुत सारा पक्षी बनाता है और बोलता है,
समय हो गया, चलो अब शो शुरू किया जाए।
ये बोलकर गारा की तरफ उन पक्षी को फेंकता है और हम देखते हैं कि वे पक्षी उड़ रहे होते हैं और गारा के सैंड के पास जाकर ब्लास्ट हो रहा होता है। फिर गारा बोलता है,
वो अजीब बम का धमाके कर सकता है और वह उसे कंट्रोल भी कर सकता है।
फिर Deidara अपने हाथ को अपने बैग में डालता है और वो बोलता है,
मैं काफ़ी हद तक समझ गया हूँ।
फिर नारुतो और सकुरा को बताया जाता है जो एक पेड़ के पीछे बैठे होते हैं और सकुरा बोलती है,
मैं जानती थी, पर उनका शारिंगन सच में कुछ अलग है और उनकी हैंड सेंड करने की स्पीड भी बहुत ज्यादा है। कोई उनके पास भी नहीं जा सकता। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम समय से पहले बेल नहीं ले पाएंगे। हमें उनके दोनों हाथों का कुछ करना पड़ेगा।
तो नारुतो बोलता है, हाँ काकाशी सेंसेई बहुत ताकतवर हैं और शिकामारू से ज़्यादा समझदार, मेहक सूंघने में किबा से बेटर, सासुके से अच्छे शारिंगान और ताइजुत्सु में बुशिबुरा से ज़्यादा माहिर। तो सकुरा बोलती है,
पर काकाशी सेंसेई की कोई कमजोरी होगी अगर हम उसे पता लगा लें तो।
और फिर हमें काकाशी सेंसेई को बताया जाता है जो एक पेड़ के पीछे बैठे होते हैं और वो बोलते हैं,
मुझे नहीं लगता था कि वो मेरा शारिंगन इतना इस्तेमाल करवाएंगे, पर मैं सूरज उगने तक टिक जाऊंगा।
ये बोलकर वे अपने पॉकेट में हाथ डालते हैं और वो बोलते हैं,
मेरे पास कुछ सूर्य किनार को नहीं बचा है।
फिर वे उस बुक को निकालने के सोचते हैं।
आज अगर मैं बुक पढ़ते पढ़ते लड़ा तो हार जाऊंगा, पर मैं जानना चाहता हूँ कि आगे क्या होगा मैं टैक्टिक्स के हीरो का। शायद वो बहुत बड़ा राज है।
मैं पढ़ना तो चाहता हूँ आगे क्या हुआ।
फिर नारुतो और सकुरा को बताया जाता है, जहाँ सकुरा बोलती है।
सच में तुमने काकाशी सेंसेई की कमजोरी जान ली?
तो नारुतो हंसते हुए बोलता है, <laughs> सकुरा तुम्हें भी पता है, बस थोड़ा दिमाग में जोर डालो। तो सकुरा बोलती है,
मुझे समझ नहीं आ रहा है, अब बता भी दो नारुतो।
और नारुतो हंसते हुए सकुरा के कान में कुछ बताता है और सकुरा बोलती है,
अरे हाँ, ये तो उनकी सबसे बड़ी कमजोरी है।
तो नारुतो बोलता है, देखा मैंने कहा था ना तुम भी जान जाओगी। तो सकुरा बोलती है,
इससे उनके हाथ तो रुक जाएंगे और शायद शारिंगन भी रुक जाए।
तो नारुतो बोलता है, और फिर हम मौका मिलते ही। फिर हमें काकाशी सेंसेई को बताया जाता है और वो बोलते हैं,
वैसे मुझे खुशी है कि वो इतने बेटर बन गए हैं जो मुझे टक्कर दे रहे हैं। अब मैं उनके अगले चाल का इंतजार करूंगा।
तो नारुतो बोलता है, यहाँ खड़े रहकर बस हम अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। फिर हमें सैंड विलेज में बताया जाता है जहाँ पर गारा और Deidara का फाइट अभी भी चल रहा होता है और Deidara अपने आर्ट से दोनों हाथों में कुछ पक्षी बनाता है और उसे गारा की ओर फेंकता है और वो बोलता है।
इस बार यह तेज है।
फिर वे पक्षी गारा के नज़दीक चले जाते हैं, तभी Deidara उसे ब्लास्ट कर देता है जिसे देखकर कंकुरो चिल्लाता है।
गारा!
फिर हमें काकाशी सेंसेई को बताया जाता है और वो बोलते हैं, फिर हम देखते हैं कि नारुतो और सकुरा डायरेक्ट काकाशी सेंसेई के ऊपर हमला कर देते हैं।
वे आ रहे हैं।
तो काकाशी सेंसेई बोलते हैं,
तुम मुझे कम समझ रहे हो? तुम्हें लगता है कि तुम मुझ पर सीधा हमला कर सकते हो?
तो सकुरा बोलती है, तो नारुतो काकाशी सेंसेई को बोलते हैं, मुझे मेक और टैक्टिक्स किंडिंग पता है, उसका मेन कैरेक्टर।
अब नारुतो।
तो काकाशी सेंसेई बोलते हैं,
नहीं, मुझे अभी मत बताओ।
और वो अपने कान बंद कर देते हैं। काकाशी सेंसेई का ध्यान नारुतो के मुंह पर होता है और वो बोलता है,
शिट, शारिंगन की वजह से मैं उसका होंठ पढ़ पा रहा हूँ।
फिर काकाशी सेंसेई अपनी आंख को बंद कर देते हैं और वो फिर वो आंख को खोलते हैं तो नारुतो सकुरा को सामने खड़े होते हैं और वे बेल को पा चुके होते हैं। तो नारुतो बोलता है, एक निंजा को अपनी आंख बंद नहीं करनी चाहिए। और काकाशी सेंसेई बोलते हैं, फिर वे सभी हंसते हैं।
इस बार मैं हार गया।
फिर हमें Deidara को बताया जाता है। फिर हम देखते हैं कि गारा अपने सैंड को राउंड बनाकर उस ब्लास्ट से बच जाता है। तो Deidara बोलता है,
ऐसा लगता है कि उसने अपने आप को एक कोकून में बंद रखा हो।
फिर हम देखते हैं कि वहाँ पर गारा का तीसरा आँख बाहर में होता है। तो Deidara बोलता है,
वो इस ब्लास्ट से बच गया।
फिर हम देखते हैं कि गारा Deidara को अपने सैंड से पूरी तरह से घेर लेता है और गारा बोलता है,
Sand prison.
और हमारा एपिसोड यहीं पर समाप्त होता है।